नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। ये तो हमारा देश विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र है और यहाँ पर समय समय पर चुनाव होते रहते हैं। चाहे लोकसभा चुनाव की बात करें, चाहे विधानसभा चुनाव की बात करें, नगर पंचायत चुनाव की बात करें, प्रधानी चुनाव की बात करें और अलग अलग विभागों में यूनियन की बात करें, तो चुनाव की प्रक्रिया तो हमारे देश में लगातार चलती रहती है और साथ में चलती रहती है चुनाव से जुड़ी हुई सरगर्मियाँ। निश्चित रूप से बड़ी आबादी है, बड़ा लोकतंत्र है, बड़ी बड़ी पार्टियां हैं और कुछ पार्टियां तो ऐसी हैं जिनकी पहचान विश्व स्तर पर है, यानी उनके रिकॉर्ड सक्रिय कार्यकर्ता हैं, सदस्य हैं, उस रिकॉर्ड के चलते वो विश्व की सबसे बड़ी पार्टी भी है। तो ये तो बात हुई चुनावों की। तो इन्हीं चुनावों के बीच में भी एक चुनाव जो बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है वो है देश के पंद्रहवें राष्ट्रपति का चुनाव। जी हाँ, रामनाथ कोविंद जो कि हमारे देश के अभी वर्तमान में राष्ट्रपति हैं, उनका कार्यकाल 24 जुलाई को खत्म होने वाला है और 24 जुलाई के कार्यकाल पे खत्म होने के संविधान के अनुच्छेद बावन के मुताबिक पहले राष्ट्रपति चुनाव हो जाना चाहिए और जिसके तहत 18 जुलाई को इस चुनाव की वोटिंग होगी, जिसमें सात सौ छिहत्तर सांसद हिस्सा लेंगे, जिसमें लोकसभा भी है और राज्यसभा सांसद भी हैं और 4809 जो विधायक हैं वो भी इसमें हिस्सा लेंगे और इनके मतों के आधार पर परिणाम आएगा और परिणाम से ये बात जारी होगी, स्पष्ट होगा कि हमारे देश का आने वाला राष्ट्रपति होगा या होगी। यहाँ पर तत्व ये है, अंतर यह है, मैंने आपको होगा और होगी इसे बताया क्योंकि अब ये चुनाव बहुत महत्वपूर्ण मुहाने पे आके खड़ा हो गया है, क्योंकि कल दो महत्वपूर्ण घोषणाएं हुई। घोषणाएं महत्वपूर्ण इसलिए बोलूंगा क्योंकि राष्ट्रपति चुनाव की घोषणा है, इस घोषणाओं के माध्यम से उम्मीदवार नियुक्त हुआ है, मुहर लगी है और फिर आने वाले 21 जुलाई को देश को उसका पंद्रहवां राष्ट्रपति मिलेगा या मिलेगी, ये स्पष्ट हो जाएगा। साथ ही साथ सात रायसीना हिल्स कौन पहुंचेगा ये भी स्पष्ट होगा। देश का प्रथम नागरिक कौन बनेगा ये भी स्पष्ट हो जाएगा और देश की बागडोर, तीनों सेनाओं की बागडोर किसके हाथ में आएगी ये भी स्पष्ट हो जाएगा। कुल मिला के राष्ट्रपति का पद हमारे देश में सबसे पहले होता है। राष्ट्रपति हमारे देश का प्रथम नागरिक होता है और प्रथम नागरिक होने के नाते बहुत महत्वपूर्ण पद है। अभी फिलहाल दलित वर्ग के एक नेता रहे हैं रामनाथ कोविंद, वो राष्ट्रपति पद पर अभी आसीन है, जिनका कार्यकाल 24 जुलाई को खत्म होने वाला है। कल की घोषणाओं की बात करें तो कल महत्वपूर्ण घोषणा हुई और महत्वपूर्ण घोषणा के चलते दो जानकारी सामने निकल के आई। एक तो जो यूपीए है, यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस, संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन, जो कि कांग्रेस का है, और इन्होंने साझा उम्मीदवार घोषित करते हुए भाजपा के पूर्व और बड़े कद्दावर नेता, देश के पूर्व वित्त मंत्री, विदेश मंत्री यशवंत सिन्हा को अपने साझा उम्मीदवार के रूप में राष्ट्रपति चुनाव के लिए घोषणा की।
हालांकि अब यशवंत सिन्हा भाजपा में नहीं है और 2014 में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बने थे उसके बाद 2018 में इन्होंने पार्टी छोड़ दी थी और 2021 में चुनाव से पहले, जब पश्चिम बंगाल में चुनाव थे उसके पहले यशवंत सिन्हा तृणमूल कांग्रेस में शामिल हो गए और वहां पर उनको महत्वपूर्ण पद देते हुए राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनाया गया तृणमूल कांग्रेस में, टीएमसी। तो यशवंत सिन्हा बड़ा नाम है और निश्चित रूप से कद्दावर नेताओं में एक है और साथ ही साथ भारतीय प्रशासनिक सेवा में 27 साल का गहन अनुभव, अलग-अलग वरिष्ठ पदों पर राजदूतों के रूप में, और उसके बाद जब भाजपा में ज्वाइन हुए उन्नीस सौ चौरासी में, चौरासी में भाजपा ज्वाइन होने के बाद चंद्रशेखर सरकार में वित्त मंत्री रहे, बाद में वित्त मंत्री रहे और फिर अटल बिहारी वाजपेयी सरकार में विदेश मंत्री रहे और वित्त मंत्री भी रहे। तो महत्वपूर्ण पदों पर उन्होंने काम किया। और उसके बाद जो महत्वपूर्ण चर्चा का विषय है वो आज है द्रौपदी मुर्मू। जी हाँ, ये NDA का राष्ट्रपति का नया चेहरा उम्मीदवार के रूप में मुहर लगाई गई है। यूं तो अगर मुहर की बात करें तो इसके लिए तमाम नामों पर चर्चा हुई। मैं आपको बताऊं, तमाम नाम इस पे चर्चा में थे और भारतीय जनता पार्टी के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न ये था कि किसको इस बार राष्ट्रपति पद के लिए उम्मीदवार बनाया जाए, क्योंकि यहाँ पर अगर हम वोट के आंकड़े की बात करें तो लगभग लगभग भाजपा गठबंधन के पास 48% वोट बैंक है समीकरणों के हिसाब से, आंकड़ों के हिसाब से। पर इन वोट बैंक के बीच में अगर हम बात करें तो आपको कम से कम 50% से ऊपर वोट बैंक चाहिए है जीतने के लिए। तो 2 से 3% वोट बैंक कहां से आएगा, जिसके लिए कोशिश की जा रही थी ऐसा उम्मीदवार रखा जाए। लोकसभा चुनाव भी है, उसको भी देखना है और ऐसा उम्मीदवार को घोषित करना है जिससे कई चीजों को एक साथ स्पष्ट किया जा सके और एक नया कीर्तिमान बनाया जा सके। और वही कीर्तिमान 2022 के लिए बनाया जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी ने झारखंड की पूर्व राज्यपाल, जी हां, द्रौपदी मुर्मू को अपना उम्मीदवार घोषित किया है। वेंकैया नायडू, केरल के राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान, हरियाणा के राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय, बिहार के राज्यपाल फागू चौहान, उसके बाद अनुसुईया उइके जैसे तमाम नामों पर चर्चा हो रही थी और तमाम नामों पर चर्चा होते होते मुख्तार अब्बास नकवी तक पहुंची थी। और चर्चा के बीच में कल भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बड़ा ऐलान किया और बताया कि भारतीय जनता पार्टी गठबंधन है, जो राज्य गठबंधन है, जो NDA है, इसके उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू होंगी। अब द्रौपदी मुर्मू की अगर बात करें, द्रौपदी मुर्मू आदिवासी महिला हैं और आदिवासी के एक संथाल जो समुदाय है वहाँ से आती हैं। उड़ीसा के रहने वाली हैं और जीवन में बहुत संघर्ष किया है। और अगर इनके राजनीतिक कैरियर की बात करें तो राजनीतिक कैरियर की शुरुआत पार्षदी से शुरू हुई और पार्षदी से शुरू होते होते विधायक पे पहुंची, विधायक से होते होते मंत्री पे, मंत्री पे होते होते राज्यपाल और राज्यपाल से होते होते उम्मीद की जा सकती है कि रायसीना हिल्स पहुंचेगी, यानी राष्ट्रपति पद पहुंचेगी। क्योंकि आंकड़े ये बता रहे हैं कि द्रौपदी मुर्मू का जीत लगभग लगभग निश्चित है, ये आंकड़े बोल रहे हैं। तो अगर हम द्रौपदी मुर्मू की बात करें तो जो नाम था ये बहुत चर्चा में नहीं था, पर ये नाम चर्चा में इसलिए था क्योंकि चर्चा इस नाम से जुड़ी हुई बहुत अच्छी थी, क्योंकि हमेशा से आदिवासी महिलाओं की शिक्षा व्यवस्था और विकास के लिए काम करती आई और अभी तक का जो भी इनका राजनीतिक सफर रहा है, चाहे इनका पर्सनल जीवन रहा है, बड़ा बेदाग रहा है। हालांकि तमाम तरह के संघर्ष पार किया, गरीबी की जिंदगी देखी और अपने मेहनत पर अपना मुकाम बनाया। और आज अगर हम द्रौपदी मुर्मू को महिलाओं के लिए एक आदर्श कहें तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी, क्योंकि ये आदर्श योग्य है। अगर द्रौपदी मुर्मू के जन्म की बात करें तो 20 जून उन्नीस सौ अंठावन में इनका जन्म उड़ीसा के मयूरभंज के बैदापोसी गांव में हुआ था और इस गांव में जन्म के बाद इनकी विलक्षण प्रतिभा नजर आने लगी थी और प्रतिभा नजर आने के साथ साथ ये आगे बढ़ी। उसके बाद श्यामन, श्यामा, श्यामचरण मुर्मू, मुर्मू के साथ इनकी शादी की गई और शादी के बाद इनके तीन बच्चे हुए। तीन बच्चे होने के बाद कहा जाता है दुर्घटना में इनके पति श्यामचरण मुर्मू और दो बेटों की मौत हो गई और उनकी मृत्यु होने के बाद एक जो इनकी बेटी रही इति मुर्मू, इन्होंने, इन्होंने उसको बड़े संघर्ष के साथ, बड़ी मेहनत के साथ पढ़ाया लिखाया और आज एक प्रतिष्ठित बैंक में नौकरी के लायक पहुंचाया। तो ये तो इनकी पर्सनल जिंदगी रही, व्यक्तिगत जिंदगी रही, किस तरह संघर्ष किए और बहुत मेहनत से अपने परिवार का पालन किया। परिवार में फिलहाल दो ही लोग थे और दो ही लोग संघर्ष करते करते उस लेवल तक पहुंचे हैं जिसकी हम केवल एक विचार कर सकते हैं, सपना देख सकते हैं। अगर हम कैरियर की बात करें तो कैरियर हर आदमी का व्यक्तिगत भी होता है और साथ ही साथ जो राजनीतिक भी होता है। अगर उनकी राजनीतिक कैरियर की बात करें तो राजनीतिक कैरियर की शुरुआत बड़ी विलक्षण रही। मैंने कहा उन्नीस सौ संतानवे में पहली बार ये पार्षदी चुनाव लड़ी, पार्षद बनी। उसके बाद दो बार बीजेपी की जिलाध्यक्ष बनी रायरंगपुर से। उसके बाद 2000 सन 2000 में, सन 2004 में ये रायरंगपुर से दो बार विधायक रही और दो बार मंत्री पद पर भी ये आसीन रही। और उस दौरान भी लगातार इनका प्रयास था कि आदिवासी महिलाओं के लिए काम करें। उसके बाद झारखंड के राज्यपाल के रूप में इन्होंने अपनी सेवाएँ दी और झारखंड के राज्यपाल के रूप में सेवाएँ ऐसी दी कि ये झारखंड की पहली महिला राज्यपाल हैं जिन्होंने अपनी कुर्सी को संभाला। झारखंड की पहली महिला राज्यपाल, आदिवासी महिला राज्यपाल। और साथ ही साथ सबसे बड़ी बात यह है कि पूरा कार्यकाल पूरा किया और तमाम बड़े बड़े वहाँ विवाद थे, पत्थलगुड़ी जैसे आदिवासी समुदाय में वहाँ पर विवाद था, उस विवाद को भी द्रौपदी मुर्मू ने राज्यपाल होते बड़े आसानी से सुलझाया। जो विवाद सदियों से दशकों से चला आ रहा था, उस विवाद का भी इनके द्वारा पटाक्षेप किया गया। मेहनत, अपनापन, लगन और सबसे बड़ी बात है संकल्प। संकल्प से पूर्ण सेवाएँ इतनी बेहतर, काम इतना बेहतर कि सन 2007 में इनको उड़ीसा में बेस्ट एमएलए के अवार्ड से सम्मानित कर गया, किया गया। ये जो अवार्ड था उसको नीलकंठ पुरस्कार बोलते हैं, इसके इसको सम्मानित किया गया था। और मैं आपको बताऊँ कि 2017 में भी राष्ट्रपति चुनाव में जब हुआ था, जब जिसमें रामनाथ कोविंद के नाम पर मोहर लगी थी, उस समय भी इनका नाम चर्चा में था और कहा जा रहा था कि इनको मौका मिलेगा और ये उम्मीदवार बनाई जा सकती है। पर यहाँ पर 2017 में रामनाथ कोविंद के नाम पर मोहर लगी, वो दलित वर्ग के नेता थे और उनकी मोहर के बाद कहा जा रहा था कि 2022 में हो सकता है इनको मौका मिले और बड़े बड़े नाम वेंकैया नायडू की बात बात करें कि अब्बास नकवी की बात करें, बिहार के राज्यपाल फागू चौहान की बात करें, छत्तीसगढ़ के राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय की बात करें या केरल के राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान की बात करें, अनुसुईया उइके की बात करें जो कि छत्तीसगढ़ की राज्यपाल हैं, उनके तमाम बातों को मोहर अलग करते हुए यहाँ पर द्रौपदी मुर्मू के नाम पर मोहर लगाई गई। द्रौपदी मुर्मू जिन्होंने अपने युवावस्था में शादी के बाद अपने पति को, अपने बच्चों को खोया, उसके बाद अपने संघर्ष के चलते, अपनी मेहनत के चलते टीचर को अपना व्यवसाय बनाया, अध्यापक बनी। अध्यापक बनने के बाद सिंचाई विभाग में असिस्टेंट क्लर्क की नौकरी भी की और संघर्ष करते करते अपनी बेटी को भी आगे बढ़ाया और अपनी बेटी को भी अच्छी स्थान तक पहुंचाया, अच्छे मुकाम पर पहुंचाया और साथ ही साथ इस संघर्ष के बीच में अपने राजनीतिक कैरियर की शुरुआत भी मैंने आपको बताया। उन्नीस सौ सत्तानवे से राजनीतिक कैरियर शुरू किया और उन्नीस सौ सत्तानवे से पार्षद से होते होते दो बार विधायक बनी, विधायक के बाद दो बार मंत्री बनी और मंत्री बनने के बाद झारखंड की राज्यपाल बनी। 2015 में 21 तक कार्यकाल रहा, लगभग लगभग छः साल का कार्यकाल पूरा किया, पाँच साल से ज़्यादा। और अब 2022 में द्रौपदी मुर्मू फिर चर्चा में है क्योंकि NDA नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस यानी भाजपा गठबंधन यानी राजग ने बड़ी घोषणा करते हुए कल द्रौपदी मुर्मू, जो कि आदिवासी समाज से आती है, आदिवासी महिला हैं, ये उनकी उम्मीदवार होंगी। बड़ी घोषणा। इन बड़ी घोषणा को भी तमाम बातें एक बात भी और, और साफ होती है कि ये दे, अगर ये इस कुर्सी पर बैठती है, हालांकि आंकड़े के हिसाब से इनका निश्चित है कि ये राष्ट्रपति बनेगी, तो ये देश की दूसरी महिला राष्ट्रपति कहलाएंगी। जी हाँ, आपको बता दूं, इसके पहले हमारे देश में एक ही महिला राष्ट्रपति रही हैं, वो हैं प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। प्रतिभा देवी सिंह पाटिल के बाद द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपति बनती हैं, तो ये दूसरी महिला राष्ट्रपति कहलाएंगी। इसके साथ साथ देश की पहली आदिवासी राष्ट्रपति भी कहलाएंगी, देश की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति भी कहलाएंगी। बड़ा बड़ा नाम है और बेदाग कैरियर है। कैरियर बेदाग इसलिए कहूंगा कि अब तक कैरियर में जहां जिस विभाग में काम किया, चाहे व्यक्तिगत जीवन की बात करें, चाहे व्यक्तिगत संघर्ष की बात करें, चाहे विधायकी की बात करें, दो बार विधायक रही हैं, उस कार्यकाल की बात करें, बेस्ट एमएलए का अवार्ड मिला है, नीलकंठ पुरस्कार मिला है उड़ीसा सरकार में। उसके बाद अगर बात करें तो दो बार मंत्री रही हैं, मत्स्य पालन मंत्री रही हैं, मंत्री रही हैं। उस दौरान भी कोई दाग इनके राजनीतिक कैरियर पर नहीं आया है। हालांकि राजनीतिक कैरियर में दाग पहले मिलते हैं, पर यहाँ पर कोई दाग नहीं, कोई बयानबाजी नहीं, विवादों से हमेशा दूर रही हैं द्रौपदी मुर्मू। और जो छवि है वो बहुत स्पष्ट और साफ छवि है और हमेशा महिलाओं से, बच्चों से, लड़कियों से जुड़ी रहती हैं। और उनका प्रयास भी वहीं पर यह था कि झारखंड में महिलाओं का विकास करना, उनकी सुरक्षा का विकास करना, उनकी साक्षरता का विकास करना, क्योंकि आदिवासी क्षेत्र में वहाँ तमाम तरह की समस्या रहती है, जागरूकता की कमी रहती है, वो जागरूकता उनके बीच फैलाना। उड़ीसा में भी जब दो बार एमएलए रही तब भी उनका प्रयास ही रहा, मंत्री रही तब भी उनका प्रयास ये रहा कि कैसे महिलाओं को बेहतर किया जाए। और इसी छवि के चलते महिलाओं की अग्रणी बेहतर छवि और प्रेरणा स्रोत छवि के चलते भारतीय जनता पार्टी ने उनको अपना उम्मीदवार बनाया है। राजग गठबंधन ने उनको अपना उम्मीदवार बनाया है, क्योंकि उनको मैं पता है कि आदिवासी महिला एक साधारण महिला नहीं है, इसने अपने छोटे से जीवन में मात्र चौसठ साल की उम्र में वो काम किए हैं जो अब तक किसी ने नहीं किए हैं। वो अलग बात है, अलग अलग बयानबाजी या अलग या चीज़ों सुर्खियों के चलते वो सुर्खियों में नहीं रही। बयानबाजी हो या बड़े मामले हो या तमाम तरह के विवाद हो, उसके चलते सुर्खियों में नहीं रही, पर जो कैरियर रहा है वो बेदाग रहा है, जो कैरियर रहा है वो प्रशंसनीय रहा है, जो कैरियर रहा है वो प्रेरणा स्रोत रहा है सरकार के लिए भी, राज्य के लिए भी, महिलाओं के लिए भी और देश के लिए भी। क्योंकि आने वाले समय में उनका खुद कहा है कि जब उनको इस बात की जानकारी हुई चैनल के माध्यम से, टीवी के माध्यम से, कि उनको राजग ने अपना उम्मीदवार घोषित किया, उन्होंने कहा कि मुझे बहुत खुशी है और आने वाले समय में मैं प्रयास करूं कि देश के हर तबके के लिए काम करूं और साथ ही साथ देश के आधी आबादी यानी महिलाओं के लिए बेहतर काम करूं, क्योंकि देश में महिलाओं की स्थिति आज भी पुरुष प्रधान समाज है और आज ही महिलाओं की स्थिति उतनी बेहतर नहीं जितना हम सोचते हैं। क्योंकि अगर मेट्रोज की बात करें, बड़े शहरों की बात करें, वहाँ पर मानते हैं साक्षरता का स्तर अच्छा है, चीज़ें बेहतर है और लोग समझते हैं कि हाँ महिलाएं कदम से कदम मिला के चले। पर जो पूर्वोत्तर भारत है, जो आदिवासी क्षेत्र है, चाहे मध्य प्रदेश की बात करें, चाहे गुजरात की बात चाहे बात करें, चाहे उड़ीसा की बात करें, चाहे झारखंड की बात करें, चाहे छत्तीसगढ़ की बात करें, वहाँ का जो आदिवासी क्षेत्र है वो आज भी विकास की मुख्य धारा से थोड़ा दूर है। वहाँ आज भी महिलाओं को वो स्थान प्राप्त नहीं जो स्थान प्राप्त होना चाहिए। वहाँ महिलाओं की आज भी साक्षरता का स्तर उतना नहीं जितना होना चाहिए। इसलिए उनका कहना है कि अगर वो इस पद पर आसीन होती हैं तो निश्चित रूप से महिलाओं के लिए यहाँ पर काम करती नजर आएंगी। और साथ ही साथ इस अगर देखा जाए तो इसका एक मास्टर स्ट्रोक बीजेपी का ही मानेंगे, क्योंकि आने वाले समय में नवंबर दिसंबर में कहा जा रहा है कि गुजरात में विधानसभा चुनाव है, जिसके लिए हम देख रहे हैं लगातार वहां पर रैलियां भी हो रही हैं, प्रधानमंत्री खुद वहां पर कई बार जा चुके हैं, हिमाचल प्रदेश में चुनाव है और उम्मीद की जा सकती है कि जम्मू और कश्मीर, लद्दाख में भी चुनाव हो, ये उम्मीद की जा सकती है और हो सकता है हो। तो यहाँ पर चुनाव महत्वपूर्ण आने वाले समय में चूंकि गुजरात की बात करें, छत्तीसगढ़ की बात करें, झारखंड की बात करें, उड़ीसा की बात करें, वहां पर आदिवासी समुदायों का वोट बैंक खासा है, खासा प्रभाव है वोटों पर। और ये बहुत स्पष्ट संदेश जाएगा जब हम एक आदिवासी महिला को राष्ट्रपति पद के लिए बैठाएंगे और जब वो उस कुर्सी पे आसीन होंगी, उस महत्वपूर्ण प्रथम नागरिक की कुर्सी पे आसीन होंगे, निश्चित रूप से एक बेहतर संदेश आम जनता को भी जाएगा कि भारतीय जनता पार्टी में किसी भी समाज वर्ग के लिए कोई बात नहीं है, सबको सबका साथ सबके विकास की मनोधारणा के साथ चलते हैं और उसी को पूरा करते हैं। अगर हम किसी सवर्ण को मुख्य राष्ट्रपति के लिए चुन सकते हैं, किसी दलित को चुन सकते हैं, तो किसी एस सी एस टी यानी अनुसूचित जनजाति को भी चुन सकते हैं। और यहाँ पर किया गया है, उम्मीदवार बनाया गया है। और अगर हम देश की बात करें तो आगामी 2024 में चुनाव है और चुनाव में अगर बात करें, लोकसभा सीटों की बात करें तो लगभग लगभग बयालीस सीटों पर एस सी एस टी की खासे वोट बैंक है। बात करें तो बासठ लोकसभा सीटों पर, मैं आपको बता रहा हूं, ये आंकड़ा सैकड़ों सैकड़े के पार कर गया, बयालीस और बासठ। तो यहाँ पर ही महत्वपूर्ण यह है कि बासठ सीटों पर भी आदिवासी समाज का खासा प्रभाव है। वो सीटें गुजरात से आती है, वो सीटें जो उड़ीसा से आती है, जो वो सीटें जो छत्तीसगढ़ से आती है, वो सीटें जो झारखंड से आती है, वो सीटें जो मध्य प्रदेश से आती है, क्योंकि ये राज्य है यहाँ पर आदिवासी समूह, आदिवासी समुदाय बहुत आयत में है। आज भी यहाँ पर मुख्य धारा का वो विकास नहीं हो पाया है जिसकी उम्मीदें करते हैं। तो निश्चित रूप से जब एक आदिवासी महिला देश के सर्वोच्च पद पर आसीन होगी, आदिवासी महिला देश का प्रथम नागरिक बनेगी तो निश्चित रूप से यहाँ पर कुछ बेहतर होगा महिलाओं के लिए भी और ख़ास तौर पे जो आदिवासी समाज के लिए भी, जो अब तक अपने आप को कमतर आंकते हैं या वो विकास की धारा में शामिल नहीं हो पाए हैं जिसके वो हकदार हैं। देश आपका है और देश के सब नागरिक हैं और यहाँ पर सारी सुविधाओं का, सारे संसाधनों का सब पर बराबर अधिकार है। सारे नागरिकों के लिए यहाँ पर जो भी योजना है, जो भी व्यवस्था है, सभी नागरिकों के लिए है, चाहे वो आदिवासी हो, चाहे एस सी एस टी हो, चाहे सवर्ण हो, चाहे किसी धर्म का हो। और देश के संविधान के मुताबिक यहाँ पर आपको वो अधिकार प्राप्त है, आपके छह अधिकार भी हैं, आपके छह कर्तव्य भी हैं। तो जब आप कर्तव्य पालन करते हैं तो आपके छह अधिकार भी हैं, जिसके लिए आपको किसी से पूछने की आवश्यकता नहीं है। इसकी इजाज़त आपको देश का संविधान देता है। और संविधान के मुताबिक हर वर्ग को, हर समाज को आगे बढ़ने के लिए स्वतंत्र किया गया है। समता का अधिकार है, सब समान है। और जहाँ पर अगर कोई वर्ग का प्रतिनिधित्व किया जाना चाहिए तो उसको निश्चित रूप से यहाँ पर मौका मिलना चाहिए। अब आने वाले समय में इक्कीस अठारह जुलाई को मतदान होना है और एक कई टेढ़ी खीर भी ये होने वाली है कि लोग सोचेंगे कि हम किसको वोट दें, क्योंकि अगर आप आदिवासी महिला को समर्थन नहीं करते हैं तब भी आपके लिए मुश्किल है, और समर्थन करते तब क्या, तब भी आपके लिए मुश्किल है। तो निश्चित रूप से यहाँ पर बीजेपी ने राज्य गठबंधन के माध्यम से जो उम्मीदवार घोषित किया है वो उसका मास्टर स्ट्रोक है, एक समाज के लिए भी, राष्ट्रपति पद के लिए भी, आगामी चुनाव के लिए भी और खास तौर से विपक्ष के लिए भी, क्योंकि अब विपक्ष का इस चुनाव में पार पा पाना इतना आसान नहीं है। हालाँकि यशवंत सिन्हा बहुत पुराने नाम है, कद्दावर नेताओं में शुमार है, पर आंकड़ों के मुताबिक वही उम्मीदवार रायसीना हिल्स पहुंचेगा, राष्ट्रपति बनेगा जिसका बहुमत ज्यादा होगा। और बहुमत फिलहाल बीजेपी का यहाँ पर देखता नजर आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर आदिवासी महिला उम्मीदवार को समर्थन ना देकर कोई भी आदमी उस समुदाय के बीच में अपनी छवि को खराब करना नहीं चाहेगा, कोई भी पार्टी उस समुदाय के बीच में अपनी आप को खराब साबित नहीं करना चाहेगी, कोई भी दल एस सी एस टी जो वर्ग है उसके सामने खुद को छोटा महसूस नहीं कराना चाहेगा। फिलहाल चुनाव महत्वपूर्ण है, 18 जुलाई को चुनाव होगा, 21 को परिणाम आएगा और स्पष्ट हो जाएगा कि देश का राष्ट्रपति कौन बनेगा या बनेगी। पर एक बात तो स्पष्ट है कि जो भी बनेगा वो हमारे देश का प्रथम नागरिक होगा और देश की तीनों सेना सेवा की जो सेना है उसकी कमान उसके हाथ में होगी। उम्मीद की जा सकती है कि आने वाले समय में हमारे देश के राष्ट्रपति के रूप में कौन सेवाएँ कैसे देता है, क्या विकास करता है, द्रौपदी मुर्मू जी को अगर ये मौका मिलता है तो किस तरह महिलाओं के लिए आने वाले समय में काम करती नजर आएंगी। तो आज की चर्चा में इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस।